नमस्कार, मैं शोएब गाजी और आप देख रहे हैं प्राइम tv india. मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने विश्वास मत हासिल कर लिया। सुबह 11 बजे विधानसभा की कार्रवाई शुरू हुई। शिवराज सिंह ने विश्वास मत पेश किया। चूंकि कोरोना की वजह से कांग्रेस के एक भी विधायक सदन में नहीं पहुंचे, इसलिए शिवराज सिंह ने सर्वसम्मति विश्वास मत जीत लिया। सभी विधायकों ने हां कहकर विश्वास मत प्रस्ताव पारित कर दिया। नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ दिल्ली के शाहीन बाग में पिछले 101 दिन से चल रहे लगातार प्रदर्शन को खत्म कर दिया गया है। दिल्ली पुलिस ने कोरोना वायरस के चलते जगह को खाली कराया। इस दौरान मौजूद महिलाएं समेत कुछ लोगों को हिरासत में भी लिया गया। दिल्ली में कर्फ्यू और सेक्शन 144 के तहत कार्रवाई की गई। आवश्यक वस्तुओं और इमरजेंसी वाहनों के आवागमन में दिक्कत न हो, इसलिए ऐसा किया गया। जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला के बाद अब उनके बेटे और जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला को रिहा किया जाएगा। जम्मू कश्मीर से विशेष राज्य का दर्जा हटाने और उसे दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांटने के फैसले के बाद हिरासत में लिया गया था। गौरतलब है कि उमर अब्दुल्ला के साथ ही पीडीपी प्रमुख और जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती भी हिरासत में हैं। दुनिया के सभी एक सौ पंचानवे देश कोरोना वायरस की चपेट में आ चुके हैं। इससे सोलह हजार पाँच सौ अट्ठावन लोगों की अब तक मौत हो चुकी है। न्यूज एजेंसियों के मुताबिक चीन सबसे ज्यादा प्रभावित हुबेई प्रांत समेत वुहान से यात्रा प्रतिबंध हटाएगा। जनवरी में कोरोना वायरस की वजह से वुहान के लॉकडाउन कर दिया गया था। पिछले छह दिनों में यहाँ केवल एक नया मामला सामने आया है। कोरोना का कहर कम होने का नाम नहीं ले रहा है। अब तक देश में 511 लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इसमें 10 लोगों की अब तक मौत हो चुकी है। कोरोना से सबसे ज्यादा प्रभावित महाराष्ट्र और केरल है। महाराष्ट्र में अब तक 101 और केरल में पंचानवे केस सामने आए हैं। कोरोना की वजह से 30 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में लॉकडाउन लागू कर दिया गया।